हाथ का पंप या चापा कल के तेरे काम करेला यह समझे खातिर यह बहुते आसान प्रयोप होगे एकरे खातिर आपके साइकील का तार, कैची, एको रोल फिल्म का डबा, एक सिक्का, बॉटल का धक्कन और सेलो टेप लगी और निपल नट भी लगी अब डिब्बी के धकन में एको छेदा बना ले और वैसे ने छेदा डिब्बी के उपरी छोर के नजदीक बना ले ताकि वहाँ से पानी बहार आ सके डिब्बी की नीचे वाला हिस्सा में एको बड़ा छेदा बना लें यह छेदा काफी बड़ा हो सकेला एक सेंटिमीटर जितना ए छेदा आपन शक्षन पॉइंट होए डिब्बी की छेदा में एक कसिका डालके रख लें पानी के बोटल के ढखकन में दूगो छेदा बना लेगो छोट और एको बर्ड उकर छोटा छेदा बाइसीकल का तार लगाए खातिर और बड़ा छेदा वाल खातिर रही इक ढखकन आपन पिस्टन की जिसन काम करें अब उमें साइकल का तार लगा के दूनों निपल नट से ओके बांध लें या टाइट कर लें यह आपन पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड का असेंबली हो गई अब एको छोटा सा टेप लेके ओकर आधा का आधा हिसा ओई के उपर चिपका लें और यह टेप लेके अपने पिस्टन का छेदा पे ऐसन लगाएं कि ना चिपके वाला हिस्सा छेदा के उपर रहे देख सके निजा कि ना चिपके वाला हिस्सा है एलिए यह आराम से खोल बंद हो सके ला अभी पिस्टन अपने डिब्बी में डाल लें एको सिक्का के उपर यह भाईले के बाद उपर से ओकर ढखकन तार में से डालके डिब्बी बंद कर लें अब आपन हाथ का पंप खेले खाती तैयार हवे अब जैसे यह डिब्बी आप एक मक पानी में नीचे हलका सा रख के तार के उपर नीचे खीचंजा आप देख सके निजा कि पानी इबहार फेकी आप देख सके निजा कि चापकल भी एही तेरे काम करे ला पानी डिब्बी के उपर के छोर से निकलतावे, ध्यान दें